अश्विनी शाह जी, बहुत ही सब, बहुत, बहुत ही सब्र, सब्र के साथ आपने पूरी बातचीत को सुना।
बिल्कुल।
ये जो आरोप फैजल अली साहब लगा रहे हैं, जो दरअसल वो चिंता जनता दल यूनाइटेड की भी है, जो बिहार में आपकी जिनके साथ आपका गठबंधन है, आम आदमी पार्टी की भी यही चिंता है और आरजेडी की भी यही चिंता। लेकिन मुझे ज्यादा चिंता है उपेंद्र कुशवाहा की है, जो आपके साथ सरकार में शामिल है, वो भी इसी बात को कह रहे हैं। आप क्या कहेंगे इस
आशुतोष जी देखिए, अभी सभी लोगों ने बहुत बढ़िया बढ़िया बातें की और सब में एक बात कॉमन निकल के आई कि सबने सेना का अपमान करने की कोशिश की। उसका कारण मैं बताऊंगा। सेना पर इन लोगों ने इस तरीके से एक माहौल बना दिया, देश को जला दिया। उसके बाद जब कायदे से भर्तियां होने शुरू हो गई, देखिए अभी एयरफोर्स में अग्निवीरों का निकला है, सात साढ़े सात लाख लोगों की वहां पर एक रिक्वेजिशन वो आई है कि उन लोगों ने अप्लाई किया हुआ है। यही लोग बैठ के चिल्लाते थे कि कुछ नहीं होगा, अग्निवीर नहीं जाएगा, ये लड़ेगा मरेगा, ये युवा है वो है। आए हैं लोग और आएंगे। अग्निवीरों का यहाँ पर मैं अपनी बात कहने से पहले एक सवाल सबसे करना चाहता हूं। हम लोग छह लोग बैठे हैं यहाँ, कोई एक व्यक्ति बता दे कि 22 साल की उम्र में उसके पास 10 लाख रुपया था, अपनी कमाई का, पिताजी का नहीं। छह में से कोई अगर सीने पर हाथ रख के बता दे आज वो,
सर जी था, सर जी था, सर जी था।
तो देखिए अब झूठ बोलने की कोई बात नहीं है भाई, अब सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए होंगे
नहीं नहीं नहीं, आशुतोष जी जानते हैं, आप हमको नहीं
एक
तो अलग
जानते हैं।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, फैसल साहब, फैसल साहब, आप, आप उनको बोलने दीजिए, उसके बाद आप अपने
बात है। 22 साल की उम्र में किसके पास, मैं बता रहा हूं, देखिए मैं सच्चाई बता रहा हूं,
ये सवाल नहीं है, ये
बात।
साइकिल पर
फैसल साहब,
सवाल नहीं है, आप मुद्दे से भटक
साइकिल पर चल, नहीं नहीं सुनिए
साहब,
रहे हैं।
सुनिए, पहले सुन लीजिए, मैंने बहुत सुना है, आप पत्रकार भी हैं, नेता भी हैं, सुनिए, मैंने सुना धैर्य से।
एक मिनट, एक, एक, फैसल साहब,
आपके तेजस्वी जी जो, मैं सी सर्टिफिकेट पास हूं, मैं मैंने जी जी
मैं, मैं एक गुजारिश, अश्विनी जी, अश्विनी जी, अश्विनी, अश्विनी जी, एक, एक अश्विनी जी, अश्विनी जी, एक गुजारिश में कर लूं। फैसल साहब, आपकी, आपने जब अपनी बात रखी तो अश्विनी जी ने आपकी बात को बड़ी गंभीरता के साथ सुना।
हाँ मैं मैं ठीक है, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ।
हाँ, अब वो, अब वो अपनी बात रखना, आप गंभीरता के साथ सुनिए।
हाँ ठीक,
अगर आपको जवाब देना होगा तो निश्चित तौर पर आपको पूरा मौका मिलेगा, कोई चिंता की बात करिए।
बिल्कुल ठीक है।
अश्विनी जी बताइए प्लीज।
उन्नीस सौ छियासी में मैंने सी सर्टिफिकेट पास किया आशुतोष जी, कहीं ना कहीं थोड़ा सा सेना से जुड़ाव है मेरा, कोई दिक्कत नहीं।
सॉरी
तेजस्वी जी के खानदान में एक आदमी का नाम बता दें जो सेना में हो। आज उन्होंने जो बयान दिया, किस जाति के लोगों को रखा जाएगा, है हिम्मत तो खुलकर बोले। जिस पार्टी की नींव ही जाति पर पड़ी वो उस सेना की बात करते हैं कि जाति से हटा दिया जाएगा। क्यों हटा दिया जाएगा? अनुपम जी के बात से मैं इत्तेफाक नहीं रखता हूं कि एक अडानी और अंबानी की के उसके लिए किया जाएगा। अडानी और अंबानी को आप लोगों ने क्या घसियारा समझ लिया था? चिमन भाई पटेल कांग्रेस के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, अडानी पोर्ट उन्होंने अडानी के नाम पर किया था। आज अडानी पोर्ट है जिसके नाम पर आप लोग सवाल उठाते हैं।
हरियाणा में हुडा साहब थे मुख्यमंत्री, उन्होंने जो है गोदाम के लिए जमीन दी थी। आज गहलोत सरकार ने उनको वहां पर जो है उसके लिए सोलर एनर्जी के लिए जमीन दिया है। और पंजाब में आप ही की उसकी क्या नाम है, कांग्रेस की सरकार थी, वहां पर उन लोगों ने साइलो के लिए जमीन दी थी। तो ये कहने वाली बात नहीं है। और आप लोग अडानी अंबानी का चपरासी और वो खैर कहते रहिए, उसकी कोई बात नहीं। आता हूं मैं मुख्य मुद्दे पर। अब सेना के साथ मेरे हाथ में आशुतोष जी एक 2010 का एक नोटिफिकेशन है जिसमें ऊपर और सब चीज है, इसमें सीधा सीधा लिखा है, उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट, caste सर्टिफिकेट, उसके बाद religion certificate, school character certificate, character certificate और अनमैरिड सर्टिफिकेट और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट, इतने सर्टिफिकेट मांगे गए हैं। और ये caste सर्टिफिकेट जो है ये photograph of the candidate issue by the tehsildar, SDM and district magistrate, ये तीन चीजें लिखा है, 2010 की बात है। चलिए ठीक है, आप लोगों ने कह दिया, Sanjay Singh ने सवाल उठा दिया कि जाति के आधार पर। Sanjay Singh ने क्यों उठाया जाति के आधार पर? अगर वो पुराने आज उठा रहे हैं, मोदी जी की सरकार है और सेना पर उठा रहे हैं सवाल, इसके पहले 2010 में क्या उनकी आंखों में क्या मोतियाबिंद था, नहीं दिख रहा था? और आपने एक सवाल उठाया आशुतोष जी, आप और अनुपम जी ने इस बात को कहा और फैजल साहब ने भी कहा इस बात को कि नया चीज ले आए थे तो आप हटा देते। तो अगर Sanjay Singh, तेजस्वी यादव या Upendra Kushwaha या किसी ने भी कहा ये बात अगर कहते कि नया अग्निवीर आया है, आपने भर्ती किया तो caste सर्टिफिकेट हटा देना चाहिए था, ये हमारी मांग है, वो अलग बात होती। लेकिन जिस तरीके से आज एक्सपोज हुआ है विपक्ष, आज दो मुद्दों पर एक्सपोज हुआ है आज दिन भर में, एक तो अग्निवीर पर क्योंकि ये गलत भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं, और एक वो मुद्दा नहीं है हमारा, लेकिन एक लाइन बोलता हूं महंगाई पर, कि उन लोगों ने ये हर, मैं कई चैनलों पर आज बैठा हूं, जहां के पार्टी के लोग आए थे उन लोगों ने कहा खुले पर भी जीएसटी लगा दिया गया। दो मामले पर एक्सपोज हुए हैं लोग, सेना के मामले पर।
ठीक है,
इस एक लाइन में मैं खत्म करता हूं। ये जितने भी लोग हैं, ये लोग आशुतोष जी सिर्फ और सिर्फ विरोध के लिए विरोध कर रहे हैं। सेना को गली का सेना के उनको प्रमुख को गली का गुंडा कहने वाले, बालाकोट का हिसाब मांगने वाले, इस सर्जिकल स्ट्राइक का हिसाब मांगने वाले आज जाति की बात करते हैं। शर्म आती है उन लोगों को। सैनिकों के साथ ऐसा राजनीतिकरण मत करिए आप लोग, उनका मॉरल मत गिराइए आप।
ठीक है।
आशुतोष जी।
अश्विनी, फजल साहब के पास आऊंगा। अश्विनी जी, तेजस्वी यादव ने कोई बात कही तो चलिए आपके विपक्षी, आपके विरोधी हैं, उनकी बात समझ में आती है। Sanjay Singh आपके विरोधी हैं, चलिए उनकी बात भी समझ में आती है। लेकिन यह मुद्दा सबसे पहले Upendra Kushwaha ने उठाया और बिहार के अंदर वो आपके सहयोगी संगठन है, उन्होंने Sanjay Singh से पहले सवाल उठाया, उन्होंने कहा सेना की बहाली में जाति प्रमाण पत्र के साथ साथ, माफ करिएगा, सेना की बहाली में जाति प्रमाण पत्र की क्या जरूरत है जब इसमें आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है। संबंधित विभाग के अधिकारियों को स्पष्टीकरण देना चाहिए। उन्होंने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से सवाल पूछा। जब राजनाथ सिंह का जवाब आ गया तो फिर उन्होंने दोबारा सवाल पूछा, सेना की बहाली में जाति प्रमाण पत्र के साथ साथ जाति धर्म की जानकारी देने लेने का यदि कोई सदुपयोग है तो स्पष्ट करें, अन्यथा इसके दुरुपयोग की आशंका देशवासियों में वाजिब है, आशंका दूर करिए। तो ये सबसे पहले सवाल जनता दल यूनाइटेड ने उठाया, जिसके साथ आप सरकार में शामिल हैं।
जी ठीक, देखिए मैं दो बातें कहूंगा। एक बात तो ये कहूंगा, अभी कर्नल साहब ने भी बड़ा स्पष्ट कहा है और मैं उससे थोड़ा सा उसको और व्याख्या करता हूं कि सेना में एक धर्म गुरु की भी पोस्ट होती है, उसकी जाति पूछी जाती है और संस्कृत वाले, उर्दू वाले, ईसाई भी लिए जाते हैं, सब लोग लिए जाते हैं। वो धर्म गुरु की पोस्ट होती है, वहां पर जाति पूछना जरूरी है। कोई मुस्लिम जाकर हिंदू की पूजा नहीं, तर्पण नहीं कराएगा और कोई हिंदू वहां पर नमाज नहीं पढ़ाएगा। तो ये सब चीजें जो होती हैं, धार्मिक भावनाएं किसी की आहत ना हो, उसके लिए ये सब चीजें होती हैं। दूसरी बात, मैं उपेंद्र जी की बात पे आता हूं। उपेंद्र जी क्यों नहीं, मैंने अभी भी कहा, उपेंद्र जी उस समय सेना भारत सरकार में मंत्री थे, हमारे ही सहयोग से मंत्री थे। उनको क्या उस समय ये चीजें नहीं सूझी कि भारत की सेना में ये होता? वो भी एक सम्मानजनक पद पर थे। मैं खुला चैलेंज देता हूं Upendra Kushwaha जी को, भले ही वो हमारे दल से हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनकी 2010 2014 के बाद क्या हमारी पार्टी छोड़ने के पहले ज्ञान चक्षु नहीं थे? उनके परिवार में किसी ने उनको नहीं बताया था कि फॉर्म कैसे भरा जाता है? कक्षा छह में भरा जाता है, कक्षा पांच में भरा जाता है, कक्षा दस में भरा जाता है, कक्षा बारह में भरा जाता है, हर जगह जाति और धर्म पूछा जाता है। आज भी, अभी मैं थोड़ी देर पहले मैं एक टिकट बुक कर रहा था हवाई जहाज का, उसमें नेशनलिटी हमसे पूछा जा रहा है। कहीं ना कहीं कोई कॉलम है ना, कुछ जरूरत रही होगी, पीछे की सरकारों ने बनाया होगा। क्यों उसको आप खारिज नहीं करते? या तो आप पढ़े लिखे नहीं, अनपढ़ हैं, आप जनता के उस पर आ गए हैं, अनपढ़ मंत्री बन गए हैं, वो अलग बात है।
जी।
हमारे सहयोगी होना नहीं है, सेना प्रथम है हमारे लिए, सहयोगी होना प्रथम नहीं है हमारे।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।